हेलो एवरीवन, मैं हूं poonam rajput. आप मुझे देख रहे हैं Rajput Education चैनल पर। तो बच्चों, आज का हमारा सब्जेक्ट maths सब्जेक्ट है, जिसमें आज हम करेंगे Prime Factorisation यानी कि अभाज्य गुणनखंड। Prime factorisation is finding all the prime numbers which multiply to make the original number. There are two methods to find out prime factors. First, factor tree method. Second, prime factorisation method. बच्चों, Prime Factorisation method की वीडियो मैंने पहले बनाई हुई है। अगर आपने वो नहीं की है तो आप उसको पहले करिए, ऊपर उसका लिंक आया हुआ है, क्योंकि अगर आपने फर्स्ट पार्ट किया होगा तभी आपको सेकंड पार्ट अच्छे से समझ आ सकता है। तो हमारा सेकंड पार्ट है Factor tree method. तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमें प्राइम नंबर्स का पता होना ज़रूरी है। तो प्राइम नंबर्स यानी कि अभाज्य संख्या हमें पता होने चाहिए। तो प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं? Two, three, five, seven, eleven, thirteen, seventeen, nineteen, so on. Okay, तो चलिए आगे हम शुरू करते हैं। फर्स्ट गिवन हमारे पास नंबर है फिफ्टी सिक्स। हम फिफ्टी सिक्स के Factor बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इस तरह से करेंगे, Factor बनाने के लिए एरो बनाएंगे। तो सबसे पहले टू से करेंगे, क्योंकि यहाँ पर सिक्स है, अगर पीछे even number हो तो टू से और devide हो जाते हैं आसानी से। तो टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा sixteen, two into twenty eight equal to fifty six. अब यहाँ पर देखिए टू है तो टू अपने टेबल से जाएगा। तो अब करेंगे हम ट्वेंटी एट के Factor. फिर इसी तरह से एरो बनाएंगे, टू टू से करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, यानी two into fourteen equal to twenty eight. अब इसी तरह से फोर्टीन के Factor करेंगे, टू सेवन ज़ा फोर्टीन। ओके, अब देखिए हमारे Factors क्या आए हैं, two into two into two into seven, हमारे फिफ्टी सिक्स के Factor हुए ये। अब नेक्स्ट नंबर हमारे पास है ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी फोर के Factor भी इसी तरह से करेंगे हम।
अब देखिए टू से करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, two into twelve equal to twenty four. अब इसी तरह से ट्वेल्व के Factor भी करेंगे, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब सेम सिक्स के Factor होंगे, टू थ्री ज़ा सिक्स। तो factor of twenty four equal to two into two into two into three, इस तरह से। अब नेक्स्ट नंबर हमारे पास गिवन है सिक्सटी थ्री। अब सिक्सटी थ्री के Factor भी इसी तरह से करेंगे। तो अब देखिए यहाँ पर odd नंबर है पीछे, तो यानी कि ये टू से नहीं जाएगा, तो इसको हम करेंगे थ्री से। थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा three, three into twenty one equal to sixty three. अब ट्वेंटी वन के Factor करेंगे, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, तो सिक्सटी थ्री के Factor क्या हुए, equal to three into three into seven, इस तरह से। अब नेक्स्ट नंबर करते हैं। अब नेक्स्ट नंबर हमारे पास गिवन है वन हंड्रेड फाइव। अब देखिए यहाँ पर पीछे लास्ट में फाइव है, तो ये टू से नहीं जाएगा, तो इसके Factor हम करेंगे इस तरह से बनाएंगे, तो ये जाएगा थ्री से। ओके, थ्री थ्री ज़ा नाइन, यहाँ पर वन बचा, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी three into thirty five equal to one hundred five. अब थ्री नहीं होगा थ्री के Factor, अब करेंगे थर्टी फाइव के Factor. तो थर्टी फाइव किसके टेबल से जाएगा, फाइव के टेबल से जाएगा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। अब Factor लिखेंगे हम यहाँ पर, factor of one hundred five equal to three into five into seven, इस तरह से हम इसके Factor करेंगे। देखिए ये ट्री बन रहा है ना इस तरह से, इसीलिए इसको Factor tree बोलते हैं। अब नेक्स्ट नंबर हमारे पास है टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। अब देखिए इसको कैसे करते हैं। अब देखिए यहाँ पे सिक्स even number है, तो ये टू से devide हो जाएगा, तो इसको करेंगे टू से। अब ये जाएगा टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, यहाँ पे वन बचा, टू एट ज़ा sixteen. Two into one hundred twenty eight is equal to two hundred fifty six. अब देखिए टू one hundred twenty eight के Factor बनाएंगे, ये भी टू से जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा eight, two into sixty four equal to one hundred twenty eight. अब सिक्सटी फोर के Factor बनाते हैं, टू से जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर। अब थर्टी टू के Factor बनाए हमने। अब फिर ये टू से जाएगा, टू वन ज़ा टू, वन बचा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब सिक्सटीन के Factor बनाए, टू से जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन, एट के Factor किए, टू फोर ज़ा एट। अब फोर के Factor किए, टू टू ज़ा फोर। इस तरह से होगा ये। हम यहाँ पर लिखते हैं, यहाँ पर लिख देती हूँ मैं, Factor of 256 equal to two into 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 two, इस तरह से। अब एक बार काउंट कर लेते हैं, one two three four five six seven eight times हमारे टू हैं, one two three four five six seven eight. इस तरह से हमने इस 256 के Factor बना लिए। अब नेक्स्ट नंबर है 120। एक नंबर ले लेते हैं, वो आपको मैं दूसरे तरीके से बताती हूँ। ये हमने ऊपर से नीचे की तरफ किए हैं, एक नंबर मैं आपको नीचे से ऊपर की तरफ बताती हूँ। सपोज़ हमारे पास नंबर है 120, हमें इसके Factor बनाने हैं, तो 120 किससे जाएगा, टू से जाएगा। टू सिक्स ज़ा twelve, zero, two into sixty equal to one hundred twenty. अब सिक्सटी के Factor बनाए हमने, सिक्सटी के Factor होंगे two in into thirty equal to sixty. अब थर्टी के Factor बनाएंगे, टू से जाएगा, टू वन ज़ा टू, यहाँ वन बचा, टू फाइव ज़ा टेन, यानी two into fifteen equal to thirty. अब इसी तरह से फिफ्टीन के Factor बनाएंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब देखिए वन ट्वेंटी के Factor क्या हुए, Factor of one hundred twenty equal to two into two into two into three into five, इस तरह से।
आप इस तरह से भी कर सकते हैं, नीचे से ऊपर की तरफ भी कर सकते हैं, इसीलिए इसको Factor tree कहते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे ब्रांचेस निकली हुई हैं। ओके, देखिए अब मैं आपको एक ही नंबर को दो तीन तरीके से भी कर सकते हैं, मैं आपको वो बताती हूँ। तो सपोज़ हमारे पास नंबर है थर्टी सिक्स, तो हम इसको कैसे कर सकते हैं? थर्टी सिक्स का फैक्टर हम करेंगे सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। अब देखिए सिक्स टू के टेबल से जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, इनके multiply किया तो सिक्स आ गया, थ्री को टू से multiply किया तो हमारा सिक्स आ गया, और सिक्स सिक्स को multiply करके थर्टी सिक्स आया था। ये मैं थोड़ा आपको इसलिए बता रही हूँ आपको सही से आइडिया लग जाए। तो एक तरीका ये है। अब थर्टी सिक्स को दूसरे तरीके से कैसे कर सकते हैं? थर्टी सिक्स, अब देखिए ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, अब थ्री के फैक्टर नहीं होंगे, ट्वेल्व के फैक्टर करेंगे, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, इस तरह से। अब देखिए थर्टी सिक्स को एक तरीका और बता देती हूँ। सपोज थर्टी सिक्स नंबर है तो थर्टी सिक्स को कैसे करेंगे, एक तरीके और से कर लेते हैं। टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स, अब फिर एटीन के फैक्टर किए, टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, इस तरह से एक नंबर को हमने तीन तरह से कर, कर लिया। अब एक नंबर कोई भी और ले लेते हैं। सपोज हमारे पास नंबर है एटीन, ओके, तो एटीन को भी हम इसी तरह से करेंगे, टू नाइन ज़ा एटीन, अब नाइन के फैक्टर करेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन। एक तरीका और है, इस तरह से कितने बार भी हम कर सकते हैं जब तक वो devide हो सके। तो देखिए थ्री सिक्स ज़ा एटीन, अब इस तरह सिक्स के फैक्टर करेंगे, थ्री टू ज़ा सिक्स। तो आज देखिए हमने Factor tree method सीखा। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्लास में मैं फिर आपके लिए कुछ खास लेकर आऊँगी। तब तक आप प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you so much.